सभी को जहिन मैं इतनी कोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चानल Mission NCC The Way of Success में देखेगा शाम क्याट बच चुके हम लाईउ आ चुके फटा फट सभी के डेट जल्दी से लाईउ आ जाए और जिनको भी नोटिफिकेशन मिल चुका है सभी के डेट्स मुझे चार्ट बोक्स में रिस्पॉंड करें कि आज की इस क्लास में कोन-कोन प्रेजेंट है तो आज की एक धमाकेदार क्लास होने वाला है तो आज की इस क्लास में हम डिसकर्स करने वाले NCC Entrance एक्जाम के बारे में आप सभी को पता है कि आप जब भी NCC में भरती हो निकले जाते हो तो आप सभी को तीन स्टेजेस से गुजरना होता है सब सब पहले तो आपका फिजिकल टेस्ट होता है उसके वायत में आपका रिटर्न टेस्ट होता है फिर आपका इंटर्यू होता है तो NCC के return test में किस तरीके के जो question पूचे आते हैं उसी काम एक model question paper आज की class में discuss करेंगे इसलिए video last तक दिखना है NCC new भरती 2022 और 23 के लिए अगर अब 22-23 में अगर भरती होना चाहते हैं तो video last तक दिखिए समय होगा एक गंटे का और इसके जो maximum marks होंगे वो होंगे 50 ठीक है और model question paper आज का 3 होने वाला है इससे पहले already हमने जो है model paper 2 तक हमने discuss कर रखा है तो मैंने नीचे description box में एक playlist दिया हुआ है NCC model paper 2022 उसके उपर click करके आप सारी videos देख सकते हो तो पहला question है आप सभी के सामने तो सभी के rates के मैं आज नाम नहीं ले सकता हूँ but मैं सभी के charts पढ़ रहा हूँ और सभी के नाम को मैं highlight भी कर रहा हूँ तो सभी fast में answer देने की कोशिश करेंगे और एक rapid fire वाली आज की class होगी जिसमें आपको ज़्यादा time नहीं मिलेगा पहला question है कि भारती है विदेश व्यापार संस्तान कहाँ परस्ती थे जैसी कि options है तीरुवंत पूराम कोलकाता नहीं दिली या मुंबई तो जो भी आपका सही जवाबे सभी के तरफ से answer आ जाना चीए ठीक है आप आज के दिन जो है वो class answer जो आप ABCD में दे सकते हो अपने पास ज़्यादा timing नहीं होगा तो ABCD में आप सभी answer दे सकते हो बिल्कुल सही है तो जिनों ने भी इसका answer बोला option C यानि कि नई दिली जिनों ने भी बोला है उन सभी का बिल्कुल सही है बिल्कुल सभी के दरब से answer आज जाना चीए बिल्कुल सही है तो जिनों ने भी आप में से केरल बोला है यानि कि option D जिनों ने भी बोला है केरल बोला है उन सभी का बिल्कुल सही है परफेक्ट है मसालों का बगीचा केरल राज्य में है केरल राज्य को कला जाता है याद रखे क्वेशन नम्बर थ्री सभी के सामने वो है कि निम्मेलिकित में से किसने तीनों गोल में समयलनों में भाग लिया था ठीक है डॉक्टर बी आर अमबेटकर साहब है उन सभी का बिलकुल सही है option A is the right answer डॉक्टर बी आर अमबेटकर साहब नेक्स्ट कोशन है वरिवान सभी के सामने वो है कि जलिया वाला बाग हत्या कांडग के समय भारत के वोइस राइकोन थे जैसी कि option से Lord Mountbaton, Lord Chamesford Lord Canning या Lord Dalogy क्या होगा इसका सही जवाब बिलकुल ठीक है तो जिनोंने भी option B बोला याने कि Lord Chamesford बोला है उन सभी का बिलकुल सही है option B is the right answer तो आज के class में आप ABCD में answer दे सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बस सबसे पहले answer दनी की कोशिश करो सबसे fast answer देना है question number 5 सभी के सामने कि भारत का Manchester की शहर को कहा जता है तो option से आपके सामने Kolkata आए, चन्नी है, मुंबई या, एमदाबाद Manchester का मतलब होता है जहाँ पर सबसे ज़्यादा कपड़े का उतपादन होता है वो कहाँ पर होता है भी या, तो बिल्कुल जिन्होंने option D बोला है, एमदाबाद यानि की सूरत में होता है, ठीक है, बट एमदाबाद इसमें से जो सही जवाब होगा एमदाबाद, ठीक है, जो की गुजरात में स्तीत है जिन्होंने भी एमदाबाद बोला है, उन सभी का बिल्कुल सही है परफेक्ट, चलो, next question है, question number 6 सभी के सामने, भांगडा कहा का प्रसिद्ध लोकनुत्य है या भांगडा किस राज्य का प्रसिद्ध लोकनुत्य है जैसे की उत्राकंड है, पंजाब है, जारकंड है, गुजरात है तो क्या होगा इसका सही जवाब, very good everyone बिल्कुल, तो जिन्होंने भी आप में से option B बोला है यानि कि पंजाब बोला है, उन सभी का बिल्कुल सही है perfect है, the right answer is पंजाब, good, excellent, चलो, next question number seven सभी के सामने, question number seven है कि लोग चित्रकला की मदूबनी शहिली, ठीक है लोग चित्रकला की जो मदूबनी शहिली है, वो भारत के किस राजजमे प्रचिली थे, ठीक है, कौन से राजजमे फेमस मानी जाती है मदुबनी शहली, जैसे कि उत्तरप्रदेश है महराष्ट रहे, मिजोरा में या बिहार है, क्या होगा everyone इसका जवाब बिल्कुल, तो जिनों ने भी आप में से option D बोला है, याने कि बिहार बोला है उन सबी का बिल्कुल सही है, बिहार में एक मदुबनी जिलाए, तो उसमें वो सबसे ज़ादा, याने कि बिहार राज्य में मदुबनी शहली जो है, वो प्रचली थे, इस बात को याद रखे, ओके और सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हो कि कौन-कौन क्या आंसर दे रहा है, question number 8 everyone, किस वर्ष स्वामी वेकाननद जी ने विश्व धर्म सम्मेलन में भाग लिया था, ठीक है, तो आपके सामने option से 1893, 1892 1899 या 191, ठीक है, तो बिल्कुल इसका सही जब आप क्या होगा, 1893 तो जिन्हों ने भी 1893 बोला है, उन बिल्कुल सही है, perfect, good, शाबास everyone, very good, और सभी बच्चे वीडियो को like भी क्या करें ही, ठीक है, और मैं सभी के charts पढ़ रहा हूँ, और response भी दे रहा हूँ आप सभी को, बहिए, neutron की coach किस ने की थी, question number 9 neutron की coach, James Chadwick, J.J. Thompson, Rutherford या goldstein, बिल्कुल, तो आप में से जिनों ने भी इसका answer दिया, option A, यानि कि James Chadwick, उन सभी का बिल्कुल सही है, option A is the right answer, James Chadwick होगा इसका सही जवाब, next, question number 10 everyone, सभी के सामने कि Alfred Nobel ने किसका अविश्कार किया था, Alfred Nobel साब ने किसका अविश्कार किया था, television बिल्कुल, आप में से जिनों ने भी इसका answer बोला है, dynamite उन सभी का बिल्कुल सही है, option B is the right answer, Alfred Nobel साब ने dynamite का विश्कार किया था, dynamite यानि कि एक विस्पोटक पदारते याद रखेंगे question number 11 सभी के सामने कि computer के जनक किसे का जाता है, father of computer अमर्त से ने, Bill Gates से, Charles Babbage या सत्यन अडेला, बिल्कुल तो इसका सही जवाब क्या होगा, तो जिनों ने भी option C बोला है, यानि कि Charles Babbage उन सभी का बिल्कुल सही है, perfect the right answer is Charles Babbage okay, good, next, everyone question number 12, सभी के सामने कि ग्यान पीट पुरसकार की शेत्र में प्रदान किया जाता है, ग्यान पीट पुरसकार कों से शेत्र में दिया जाता है, खेलकुदे भोतिकी है, अर्तशास्त्र या साइट्य बिल्कुल, तो आप में से, जिनों ने भी इसका अंसर बोला है, साइट्य, ठीक है उन सभी का बिल्कुल सही है, right answer is option D, ग्यान पुरसकार साइट्य शेत्र में दिया जाता है, question number 13, everyone सभी के सामने कि गांदी जी दक्षिन आफ्रिका में कितने वर्ष तक रहे थे, तो गांदी जी दक्षिन आफ्रिका में कितने वर्ष तक रहे थे, 21, 25, 26, 28, इस क्या होगा, सही जवाब, बिल्कुल, तो आप में से जिनों ने भी 21 वर्ष बोला है, उन सभी का बिल्कुल सही है, perfect, the right answer is 21 वर्ष, okay, good, शाबाद, question number 14, सभी के सामने कि, राम चरित मानस के, राम चरित मानस के लेकर तुलसिदास किस के समकाली ने थे, भयोया, राम चरित मानस नाम का जो पुस्तक है, किस ने लिखा था भय Är? तुलसिदास जी ने लिखा था, तो तुलसिदास जी किस के समकाली ने थे, अकबर, भिरबल, हुमाईयो, औरंग जिव, क्या होगा answer? बिल्कुल तो आप में से जिन्हों ने भी option A बोला है यानि कि अकबर बोला है उन्ह सभी का बिल्कुल सही है option A is the right answer अकबर होगा इसका सही जवाब question number 15 सभी के सामने अविवाब वो है कि scurvy, scurvy रोग कौन से vitamin के कमी से होता है vitamin B, vitamin A, vitamin D vitamin C, बिल्कुल तो scurvy रोग जो है वो vitamin कौन से कमी से होता है, vitamin C is the right answer जिन्हों ने भी option D बोला यानि कि vitamin C, ठीक है vitamin C की कमी से जो है वो scurvy रोग होता है बिल्कुल सही है, सभी के charts में पढ़ रहा हूँ साथ में मैं आप सभी को reply भी दे रहा हूँ ठीक है, आज की rapid fire वाली class है तो सभी को तुरंत answer करना है ठीक है, जादा समय नहीं लगाना है भारत का रास्टी आदर्श वाक्य क्या है जैसे कि एकता और अनुशासन सत्य में हो जयते वीरता और विवेक या अनेकता में एकता तो भारत का रास्टी आदर्श वाक्य क्या होगा बिल्कुल, option B is the right answer जिन्होंने भी सत्य में हो जयते बोला है उन सभी का बिल्कुल सही है, perfect है the right answer is सत्य में हो जयते ओके, good, चला, next अगला question है, question number 17 everyone सभी के सामने कि भाकडा, नागल, परियोजना किस नदी पर बनाए गई है जैसे कि गंगा है, सत्लज, यमूना है या ब्रह्मपुत्रा, तो भाकडान, अंगल, परियोजना जो है, वह कौन से नदी के किनारे बनी गई है, कौन से नदी पर बनाए गई है तो सत्लज, ठीक है, option B is the right answer जनोंने सत्लज बोला है, उन सब भी का बिल्कुल सही है, सत्लज होगा इसका सही जवाब Question number 8, अटरा ठीक है, वह एक ही भीया पनामा नहर का निर्मान, किस वर्ष हुआ था पनामा नहर का निर्मान 1920, 1930, 1914, या 1950 The right answer is बिल्कुल, option C is the right answer 1914, जनोंने भी बोला है, उन सबी का बिल्कुल सही है, बिल्कुल, option C होगा इसका सही जवाब, चलो Next, question number 19, सबी के सामने मद्यप्रदेश में कहाँ पर currency printing press है जैसे कि देवास सही, अशुक नगरे, उजजेने, भोपाले ठीके, क्या होगा इसका सही जवाब, चलो try करो भी सभी, बिल्कुल, जनोंने भी आप में से बोला है, देवास, उन सभी का बिल्कुल सही है, देवास नाम का एक place है, ठीके, मद्यप्रदेश में वहाँ पर जो है, currency printing याने की नोटों के छपाई की जाती है, देवास is the right answer, next, question number 20, everyone, क्या होगा सही जवाब, Richter scale का प्रियोग किसे मापने के लिए किया जाता है, Richter scale का प्रियोग किसे मापने लिए किया जाता है, धोनी की तीवरता, भुकम की तीवरता नापने के लिए किया जाता है, question number 21, अभी के सामने, वो है, कि भी या, सिंदु सब्वेता का पतन नगर बंदरगा कौन सा था, सिंदु सब्वेता का पतन नगर बंदरगा कौन सा था, जैसे कि रोपड है, लोथल है, काली बंगा नहीं है, या मोहन जोदर है, तो क्या होगा इसका सही जवाब, ठीक है, इंडर्ज वैली सिंदु गाटी की सब्वेता का प्रमुक बंदरगा कौन सा था, रोपड, लोथल, काली बंगा या मोहन जोदर हो, बिल्कुल, तो आप में से जेनों ने भी बोला है, दे पर्फेक्ट आंसर इस, लोथल, ठीक है, लोथल, बिल्कुल, आप में से अल्मोस्स सभी कैडिट्स ने आंसर दे दिया है, लोथल होगा इसका सही जवाब, चलो, बार्तिय संगीत का आदी गरंते किसे कहा ज़ता है, रिगवेद, अथरवेद, सामवेद या एजुरवेद, क्या होगा एवरिवन आंसर, करेंगे जल्दी से बता दो, क्वेशन नमबर 22 का बिल्कुल सही है, तो आप में से जेनों ने भी ऑप्शन सी, यानि कि सामवेद बोला है, उन सभी का बिल्कुल सही है, पर्फेक्ट है, सामवेद होगा इसका सही जवाब, नेक्स्ट, क्वेशन नमबर 23, भारत की सबसे लंबी नदी कों सी है, गंगा, यमुना, गोदावरी या सतलज, भारत की सबसे लंबी नदी, गंगा, यमुना, गोदावरी या सतलज, बिल्कुल तो इसका question number 23 का answer क्या होगा भीया गंगा option A is the right answer जिन्हों ने भी गंगा बोला है उन सभी का बिल्कुल सही है भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो वो है गंगा चलो question number 24 everyone सभी के सामने बल का SI मातरक क्या है बल का SI मातरक आप सभी को बता है जैसकी newton है पासकल है जूल है या वैट है क्या होगा everyone इसका answer बिल्कुल question number 24 का answer होगा आपका newton जिन्हों ने भी option A बोला है उन सभी का बिल्कुल सही है perfect है newton is the right answer question number 25 सभी के सामने बहिए उस्ताद जाकिर उसेन जी किस वाद्य अंतर में बजाने में विशिष्टता प्राप्त है डॉक्टर जो जाकिर उसेन साब है वो कोण से वाद्य अंतर बजाने में माही रहे या कोण से वाद्य अंतर से संब्दी थे बासुरी है सितार है तबला है या शेह नहीं है तो everyone सबी answer को तो जल्दी से चलो अब पानी पीना पड़ेगा थोड़ा सा क्या होगा everyone answer इसका बिल्कुन the right answer is तबला क्या होगा भया तबला is the right answer जिन्होंने भी आप में से तबला बोला है उन सभी का बिल्कुल सही है अब बात आती है भया KBS की इस बात को भी याद रखेंगे क्योंकि आप सभी को बताए कि मैं अभी फिलाल ट्रेन में हूँ और मैं यहाँ पर KBS नहीं कर सकता हूँ तो इसलिए definitely याद रखेंगे आज KBS नहीं होगा 2-4 दिन उसके बाद हम KBS और खेलेंगे question number 26 वो है कि भारत की सबसे लंबी अंतरास्टिय सीमा किस देश के साथ लगी है श्री लंका है बांगलादेश है नेपाल है या भूटान है तो क्या होगा everyone आप सब की दरब से आंसर बिलकुश जिनों ने भी बोला है बांगलादेश उन सभी का बिलकुश ही है बांगलादेश को जो है हमारे भारत की सबसे लंबी अंतरास्टिय सीमारे का जो है वो बांगलादेश से लगी हुई है चलो question number 27 order of Australia किस देश का रास्टिय पूरस्कार है जैसे कि Australia, भारत, बृतन या रशिया अपना भारत का भारत रतन है उस तरीके से question number 28 यह किस देश का समाचार पत्र है अमेरिका, भारत, चीन या पाकिस्तान क्या होगा everyone जैसे अपना भारत का Indian Express है इंडिया न्यूज है या दैनिक जागरन है दैनिक भासकर है इस तरीके से जो अपने इंडियाज के जो न्यूज पर बने ना उसी तरीके से लॉस एंजिल्स टाइम यह एक फेमस समाचार पत्र है तो यह कौन से देश का है बिल्कुर तो आप मेंसे जिनों ने भी अमेरिका बोला है याने कि ऑप्शन है यूज से बोला है उन सभी का बिल्कु सही है अमेरिका इस तर राइट आंसर गुड भारतिय सेना की जो पूरवी कमांड है उसका हेड कौटर कहां पर है उदामपूरे, कोलकाता, चंदी मंदिरिया, पूने तो आप सभी के दरब से क्या आंसर मिलेगा बिल्कु सही है तो जिन्हों ने भी पूने बोला है उनका बिल्कु सही है पूने इस दा राइट आंसर ओके गुड चालो, लास्ट कोशन आज के क्लास का वो है कि भारत के पहले रक्षामंद्री डिफेंस मिनिस्टर कों थे पहले श्री रामनात कोवें श्री अमीत शाह, श्री नरेंद्र मोदिया श्री बल्देव सिंग बिल्कुल तो जिन्हों ने भी option D बोला है यानि कि श्री बल्देव सिंग जी बोला है उन से भी का सही है अगर सभी के अडिट्स को जाहें डेवरिवां तो application को install कर लो अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजे सबसे पहले आपको menu को उपर कलिक करना है उसके बाद में NCC New Verity 2022 लिखा है एक plus का icon दिखा देगा उसके उपर कलिक करें उसके बाद जो है step number 3 में सारे के सारे जो entrance test आपके सामने आ जाएंगे उनसे भी test को आपको solve करके देखना है और अपनी पढ़ाई आज से शुरू कर देना है अगर आपके mobile में अभी तक application नहीं है तो Google Play Store से application इंस्टॉल करके अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजे I hope कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो लगाओ अच्छा लगाओ तो like जरू कर दीजे तो बिल्कुल मिलेंगे अपनी कल वाली class में ओके तो सभी को good night सभी अच्छी तरीके से खाना खाएंगे सभी अच्छी तरीके से सो जाएंगे सभी को good night तो मिलते हैं अपनी next वाली class में तब तेगे लिए टाटा बाई बाई सायनरा अलविदा चाहिंत वंदे मात्रम